Hi friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज मैं मेरे गार्डन में आपको दिखाने वाली हूँ कुछ ऐसा प्लांट जो सबके पास है बट उसके बारे में लोग कम ही जानते होंगे। तो ये है हमारा एलोवेरा प्लांट। इसको लोग घृत कुमारी भी कहते हैं और ग्वार का पठा भी कहते हैं। तो ये मेरा ओल्ड प्लांट हो गया है। अच्छा, जब ओल्ड प्लांट हो जाता है तो वो फ्लावरिंग करता है। तो वो करीब हमारा हो गया है वन ईयर का हो चुका है ये। तो अब ये फ्लावरिंग भी कर रहा है। दूसरी बात, मेरा गमला भी भर चुका है और इसने तमाम बेबी प्लांट भी दे दिए हैं। तो ये नीचे झुक गया है। इसको मैंने काफ़ी उठाने की कोशिश की बट ये उठा नहीं। तो मैंने सोचा क्यों ना अब इसका काम कर लिया जाए। तो मैंने इस प्लांट को गमले से बाहर निकाल ले रही हूँ और इसमें बहुत से विटामिन होते हैं, तो मैं कुछ इसके बेनिफिट भी आपको बताऊंगी। तो जो इंसान ज़्यादा मोटा होता है ना, जिसके thul thul वाला मोटापा होता है, उसके लिए ये प्लांट बहुत बेनिफिशियल है। और फ्लावरिंग तो इसकी बहुत अच्छी है, सोने पे सुहागा, ये समझ लीजिए सोना हीरा सबसे ज़्यादा कीमती है वो फ्लावर। तो मैं आपको बताती हूँ इसका गूदा, इसका जेल कैसे जो मोटे लोग हैं वो कैसे लें। तो इसका जेल आप निकाल लें और खाली पेट, जो इंसान ज़्यादा मोटा है, जैसे मोटापे दो तरीके के होते हैं, एक होता है thul thul वाला मोटापा, तो जो चलने से हिलता है, उसके लिए बहुत बेनिफिट है ये। तो इसका आप जेल डेली खाली पेट आप पिएँ, इससे क्या होगा, आपका पेट भी डेली साफ़ करेगा और आपका मोटापा भी कम करेगा। तो ये देखिए है ना, इसके अंदर कितना जेल भरा हुआ है। इसका जेल का आप हलवा भी बना सकते हैं। इसको आप ऊपर से निकाल दें, अंदर का जेल ले लें, हलवा बनाएं, पूड़ी की तरह सेक करके सारी ड्राई फ्रूट वगैरह डाल के वो डेली खाएं तो आपका हेल्दी हो जाएगा। आपको पता है इसमें कितने विटामिन्स पाए जाते हैं? शायद नहीं पता है, मैं आपको बताती हूँ। तो एलोवेरा में विटामिन ए पाया जाता है जो आँखों के लिए सबसे बेस्ट होता है। विटामिन सी पाया जाता है, विटामिन ई पाया जाता है, फॉलिक एसिड पाया जाता है, choline, vitamin B, vitamin B two, vitamin three और विटामिन सिक्स पाया जाता है। अच्छा, विटामिन बी बारह भी पाया जाता है। जो विटामिन बी बारह होता है, जिसको भूख नहीं लगती है, उसकी भूख बढ़ा देता है। तो आप इसका जेल आराम से ले सकते हैं। एलोवेरा उन प्लांट में भी शामिल है जिनमें विटामिन बी बारह भी होता है। वो मैंने आपको बताया ना, भूख बढ़ाने के लिए होता है। और करीब करीब इसमें बहुत तरीके के मिनरल भी होते हैं, तो जिनमें से होता है कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, जिंक है, क्रोमियम है, सेलेनियम है, सोडियम है, आयरन है, पोटेशियम है, कॉपर है, तमाम पाए जाते हैं। वो त्वचा के लिए तो सभी लोग जानते हैं कि बहुत अच्छा होता है, बालों के लिए भी जानते हैं सब लोग बहुत अच्छा होता है। अगर आप अपने हेयर वॉश करने जा रहे हैं तो एक घंटा पहले इस तरीके से जो मोटी स्टेम हो वो आप निकालें और इसको बीच से आप चीर लें और अपने बालों पे अच्छे से अप्लाई कर लें। उसके ठीक एक घंटे के बाद हल्का गुनगुना पानी से अपने हेयर वॉश कर लें तो बालों को भी काला भी करेगा, लंबा भी करेगा, बालों की ग्रोथ भी अच्छा करेगा और घना भी करेगा, है ना कितना अच्छा। तो आप इसको अपने बालों पर भी अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि इसको फेस के लिए सबसे अच्छा होता है, ठंडा होता है। फेस पे अगर डार्क सर्कल हैं या बर्न हो गई है तो आप इसके जेल को आप डेली अप्लाई करें, लगा सकते हैं। बट आप खाली जेल ना लगाएँ, खाली जेल लगाएंगे तो फेस काला होने लग जाएगा। तो इसमें एक चुटकी हल्दी मिला लें आप, एक चुटकी हल्दी मिला लें और रोज़ वाटर मिला लें, उससे डेली अपने फेस पे अप्लाई करें, वो बहुत अच्छा होता है। और इस जैसे स्किन भी बहुत जल्दी मुलायम हो जाती है। अच्छा, इसका जेल जो होता है ना, उसमें विटामिन ई और होती है, vitamin E, vitamin C, antioxidant बहुत से गुण पाए जाते हैं। जैसे धूल मिट्टी वगैरह अगर आपको हो जाए तो उससे भी ये रक्षा करता है। देखो कितना मोटा इसमें जेल भरा हुआ है, ज़बरदस्त जेल भरा हुआ है। इसके जेल को आप निकाल लें। वैसे मैंने इसके जेल को निकाला भी है और इसकी जो फ्लावरिंग हो रही थी उसके फूलों को भी मैंने लिया है और एक फेस पिक बना के रखा हुआ है और उसमें बहुत सी चीज़ें मैंने मिलाई हैं। देखो ये फ्लावर हो रहे हैं ना, इसके फ्लावर मैंने ले लिए हैं और सब कुछ मिला के मैंने रखा है। वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी और कैसे अप्लाई करना है वो भी बताऊंगी। और बाकी जितनी स्टेम इसकी हैं, छोटी छोटी पतली पतली हैं, उससे मैंने अपने प्लांटों के लिए फर्टिलाइज़र तैयार कर लिया है। वैसे अगर आपके पास प्लांट नहीं है और आप फर्टिलाइज़र नहीं बना सकते हैं तो आप इसका अचार बना सकते हैं। ये डायबिटीज़ के लिए सबसे परफेक्ट है, बहुत नंबर वन फार्मूला है। आप इसके स्टेम का जो हल्के हल्के कांटे से होते हैं ना किनारे पे, ये बस निकाल दें आप और इसको आप निकाल लें। निकालने के बाद जिस तरह आप अचार डालते हैं आप ऐसे ही अचार डाल के रख लें और वो आप सब लोग खाएं अपने घर में। तो ठीक है फ्रेंड, बाद में मिलूँगी आपके साथ, तब तक के लिए Sakhi garden को इजाज़त दें। बाय, टेक केयर, अपना ढेर सारा ख्याल रखें।